Hello friend, welcome to my YouTube channel study with SAVI. मैं हूं सविता। दोस्तों, CTET admit card को लेकर जो इंतज़ार था, कह सकते हैं अब वो इंतज़ार आपका ख़त्म हो चुका है, क्योंकि बच्चे काफ़ी परेशान हो चुके थे। तो आइए देखते हैं, जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं, ये CTET की ऑफिशियल वेबसाइट है जिस पर अब एडमिट कार्ड की नोटिस जारी कर दी गई है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और सबसे बड़ी और इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो एडमिट कार्ड आए हैं वो अभी फाइनल एडमिट कार्ड नहीं है, ये प्री एडमिट कार्ड है जिस पे सिर्फ आपका अभी सिटी और एग्ज़ाम डेट बताई गई है, सेंटर अभी नहीं दिए गए हैं। इसके लिए जो फाइनल एडमिट कार्ड है वो आपको एग्ज़ाम से दो दिन पहले दिए जाएंगे, इन्होंने नोटिस में बोला है। अब ये जान लेते हैं कि जो अभी सिर्फ इन बच्चों के प्री एडमिट कार्ड आए हैं जिनका एग्ज़ाम 16 से लेकर के 31 दिसंबर के बीच में है, सिर्फ अभी इन्हीं बच्चों का प्री एडमिट कार्ड दिया गया है। लेकिन जब इनका एग्ज़ाम होगा उसके ठीक दो दिन पहले इनका फाइनल एडमिट कार्ड दे दिया जाएगा। और जिन बच्चों का एड जो एग्ज़ाम जनवरी में होगा, एक से तेरह जनवरी के बीच, उनका एडमिट कार्ड अभी नहीं दिया गया है, यानी कि प्री एडमिट कार्ड भी अभी उनका नहीं आया है, उनका एडमिट कार्ड बाद बाद में दिया जाएगा। तो आप इस बात को लेकर बिल्कुल भी परेशान मत होइए, जल्दी ही आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। अब देखते हैं यहाँ पर आपको अपना प्री एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। यहाँ पर देखिए दो लिंक दिए गए हैं, यहाँ से आप लिंक वन या फिर लिंक टू पर जा करके आप यहाँ पर अपनी डिटेल फिल करेंगे। जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है और साथ ही डेट ऑफ बर्थ डालना है। फिर इसको आपको जो सिक्योरिटी पिन लिखा हुआ है इसी को आपको डाल देना है। फिर यहाँ पर आपका जो एडमिट कार्ड है यानी कि प्री एडमिट कार्ड तुरंत डाउनलोड हो जाएगा। तो वहाँ पर सिर्फ आपको सिटी दिया जाएगा अभी और वहाँ पर डेट। दोस्तों ये थी आज की एक लेटेस्ट अपडेट जो कि एडमिट कार्ड को लेकर थी। बच्चे काफ़ी परेशान थे कि जिन बच्चों का अभी प्री एडमिट कार्ड नहीं आया है उनका कब आएगा। तो आपको I hope clear हो गया होगा कि उन बच्चों का अभी जिनका दिसंबर में पेपर है उनका अभी आ चुका है, लेकिन जिनका जनवरी में पेपर है उनका अभी नहीं आया है, वो थोड़ा वेट करें, जल्दी ही उनका भी प्री एडमिट कार्ड आ जाएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।